नमस्कार, छत्तीसगढ़ का नंबर वन बुलेटिन देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। शुरुआत करेंगे बुलेटिन की। सबसे पहले chhattisgarh vidhan sabha को लेकर चर्चा। सत्र की अधिसूचना जारी हो चुकी है। मानसून सत्र को लेकर अधिसूचना जारी की गई है। चार दिनों का मानसून सत्र होगा। अठारह से इक्कीस जुलाई तक मानसून सत्र चलेगा। मानसून सत्र में कुल चार बैठकें रहने वाली हैं और हर बार की तरह इस बार भी बीजेपी ने सत्र को छोटा बताया है। तो chhattisgarh vidhan sabha के मानसून सत्र को लेकर यह अधिसूचना जारी हो चुकी है। जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं। चार दिनों का इस बार मानसून सत्र।
कि मानसून सत्र विधानसभा का कम से कम दस दिनों का आहूत किया जाए। इसलिए दस दिनों का होना चाहिए कि सारे माननीय विधायकगण अपने अपने क्षेत्र की समस्याओं को और प्रदेश में आज जितनी ज्वलंत समस्याएं हैं, जितनी ज्वलंत मुद्दे हैं, उन सारे मुद्दों को विधानसभा में रखना चाहते हैं।
तो आपने देखा नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल की तरफ से क्या कुछ कहा गया। ये कहा गया है कि कम से कम दस बैठकें होनी चाहिए थी, क्योंकि तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन पर चर्चा पक्ष और विपक्ष के बीच फिलहाल होना बहुत जरूरी है। विधानसभा चुनाव भी इसी साल और इसी के मद्देनजर इस सत्र को छोटा बीजेपी बता रही है। विपक्ष की तरफ से लगातार इस पर बयान दिए जा रहे हैं। हालांकि अब देखना होगा कि आगे इस सत्र को लेकर क्या कुछ होता है। बहरहाल हम बात कर लेते हैं हमारे सहयोगी युगल तिवारी से। युगल, अधिसूचना जारी हुई है और बीजेपी उसी बात को एक बार फिर से दोहराते हुए कि सत्र छोटा है।
जी देखिए, बिल्कुल अठारह से इक्कीस तारीख तक सत्र चलेगी और चार दिनों की सत्र में चार बैठकें होंगी। तो उसे लेकर के लगातार जो विपक्ष है पहले भी कहते आए हैं कि सत्र काफ़ी छोटा होता है, जो विधायक हैं वो अपनी बात है रख नहीं पाते और जिस तरह से प्रदेश की ज्वलंत जो मुद्दे होती हैं जिसमें अपनी बात विधायक रख सकते हैं वो रख नहीं पाते हैं। तो अभी नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि सत्र काफ़ी छोटा होता है और इसलिए उन्होंने जो विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत और इसके अलावा राज्य सरकार से आग्रह किया है कि सत्र का कम से कम दिन का बुलाया जाए बुलाया जाए ताकि सभी जो विधायक हैं सभी अपनी बात, अपने क्षेत्रों की बात है उसे रख सकें। तो ये कहा जा सकता है कि जो सत्र चार दिन का अब चलेगा उसे जो बीजेपी है नहीं है, विपक्ष है वो संतुष्ट नहीं है और उसे बढ़ाने की मांग है वो लगातार कर रहे हैं। जी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका युगल इस पूरी जानकारी के लिए। तो chhattisgarh vidhan sabha चुनाव से पहले कांग्रेस अपने कार्यकर्ताओं को रिचार्ज करने में भी लगातार जुटी हुई है। बस्तर, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर के बाद आज सरगुजा में कांग्रेस का संभागीय सम्मेलन आयोजित किया गया। इसमें सीएम भूपेश बघेल, कांग्रेस प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा पहुंची। चरणदास महंत सहित संभाग के मंत्री, विधायक, पार्टी पदाधिकारी, कार्यकर्ता मौजूद रहे। बैठक में कार्यकर्ताओं को चुनावी टिप्स दिए गए। सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने की जानकारी दी गई। संभाग की चौदह विधानसभा सीटों पर जीतने की रणनीति पर मंथन हुआ है। संभागीय सम्मेलन में सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि अब की बार पिचहत्तर पार का लक्ष्य तय किया है।
सब लोग ऐसा है कि आप आपके घर में यदि चार बच्चे हैं तो कोई नाराज रहता है, कोई खुश रहता है, तो सबको साथ में लेकर चलना यही एक परिवार है। और पार्टी में भी इसी प्रकार से कांग्रेस भी एक परिवार है जिसमें सब लोगों को लेकर चलना है हमको।
नेता, हमारे सभी नेता मिलजुल कर काम करते हैं, करते रहे हैं और करते रहेंगे। और कांग्रेस को फिर से दोबारा से हम, बल्कि मैं समझती हूँ पिछली बार तो अड़सठ सीट आई थी, इस बार टारगेट मुख्यमंत्री जी और टी एस जी और सभी साथी ज़्यादा टारगेट रख रहे हैं और इसी तरह से मेहनत होती रहेगी तो हम ज़रूर उस टारगेट को पार करेंगे।
ये आपने सुना कुमारी शैलजा की तरफ से और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की तरफ से भी कहा गया है कि पचहत्तर पार का टारगेट हमने सेट कर लिया है और अगर किसी तरह की परेशानी इस टारगेट को अचीव करने में हमें फेस करनी पड़ी तो उसका सामना करेंगे और आगे भी कार्यकर्ताओं को इसी तरह से संबोधित करेंगे, इस बात का जिक्र वो कर रहे थे। तो सी एम भूपेश बघेल ने आज कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। कुमारी शैलजा वहां पर मौजूद थी। चौदह सीटों को जीतने पर मंथन, पूरे प्रदेश में पिचहत्तर सीटें जीतने का लक्ष्य इस बार कांग्रेस पार्टी ने सेट किया है। सहयोगी श्रवण महंत का हम रुख करेंगे, क्या कुछ इस संभागीय बैठक में किया गया है इस पर हम चर्चा कर लेते हैं। आ, श्रवण, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साफ शब्द हैं कि अब की बार पिचहत्तर पार, क्या कांग्रेस के कार्यकर्ता इस टारगेट को अचीव करने की स्थिति में फिलहाल नजर आते हैं?
जी बिल्कुल, संभागीय सम्मेलन कांग्रेस का हुआ और इस बहुत ही अच्छे ढंग से हुआ। जिस तरह से कुमारी शैलजा जो प्रदेश प्रभारी थी, उन्होंने संभाग भर के तमाम जो कार्यकर्ता थे, विधायक थे, मंत्री थे जो मौजूद थे, उनको एक्टिव करने का काम किया है। साथ में भूपेश बघेल मुख्यमंत्री भी थे, जिन्होंने जितने भी जो कमियां थी संभाग जो कार्यकर्ताओं की या कहें यूँ कहें तो जो भी समस्या थी उनको इस संभागीय बैठक में दूर करने का प्रयास किया और जो आने वाले जो चुनाव हैं उसकी किस तरह से तैयारी की जाए और कैसी रणनीति बना करके पुनः जो है सरगुजा संभाग के चौदह विधानसभा सीट को पुनः हासिल किया जाए, इसकी रणनीति बनाई गई। इसके साथ साथ जो है भाजपा के पंद्रह साल के जो कार्यकाल की विफलताओं को यहाँ पर बताया गया और जितने भी जो कार्यकर्ता थे उसको ऐसा टिप्स दिया गया और ये कहा गया कि इस बार जो प्रदेश में जो सरकार बनेगी उसमें पचहत्तर से अधिक सीटों पर जो है कांग्रेस का कब्जा होगा। और कुल मिलाकर ये कहा जाए कि पूरे जो कार्यकर्ता थे वो एक्टिव थे और तमाम तरह के जो भी रणनीति थी वो तैयार की गई है और पचहत्तर पार का जो है यहाँ पर जो है सी एम भूपेश बघेल ने दावा किया है कि बनेगा दो हज़ार तेईस के चुनाव में।
चलिए आगे देखना होगा क्या कुछ होता है। बहुत शुक्रिया आपका श्रवण इस पूरी जानकारी के लिए। तो एक तरफ कांग्रेस के संभागीय सम्मेलन और इस पर बी जे पी ने क्या कुछ कहा है ये भी आपको सुनाते हैं।
हमारे लिए कोई चुनौती नहीं है। आप सब जानते हैं कि दो हज़ार अठारह के चुनाव में छत्तीस जन घोषणा पत्र को लेकर ये जनता के सामने एक बहुत बड़ा झूठ परोस कर सरकार बना ली है, लेकिन ये साढ़े चार साल बीत गए। साढ़े चार साल में आप देख रहे हैं वो घोषणा भी पूरी नहीं की है। इसके साथ साथ भारत सरकार अनेक मंत्रालय और विभागों के माध्यम से छत्तीसगढ़ प्रदेश की जनता के लिए जो राशि भेजती है उसका पूरी तरीके से बंदरबाट हो रहा है, चाहे मेरा ही मंत्रालय क्यों ना हो।
वो सरकारी सम्मेलन है, वो पार्टी का सम्मेलन नहीं है। और आप वहां पर जाएंगे संभागीय सम्मेलन में तो दस परसेंट कांग्रेस के कार्यकर्ता मिलेंगे और बाकी सरकारी साधनों से, सरकारी अधिकारियों के माध्यम से भीड़ इकट्ठी की हुई मिलेगी। रायपुर में भी इनका संभागीय सम्मेलन हुआ, मैंने रिपोर्ट ली, उस रिपोर्ट में नब्बे प्रतिशत लोगों को झुग्गी झोपड़ी बस्तियों से पैसे देकर और ढोकर लाया गया था।
और चुनावी साल में छत्तीसगढ़ में एक बार फिर से धान पर सियासत गरमाती जा रही है। धान खरीदी को लेकर कांग्रेस और बीजेपी के बीच सियासी बयानबाजी तेज हो चुकी है। मंत्री मोहम्मद अकबर ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। धान खरीदी को लेकर बीजेपी पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया। मंत्री अकबर ने कहा कि अरुण साव गलत बयानबाजी करते हैं। धान खरीदी की सारी व्यवस्था राज्य सरकार करती है, न कि केंद्र सरकार। मंत्री ने यह भी कहा कि केंद्र सरकार धान खरीदी के लिए ना कर्ज देती है ना पैसे, जिस पर बीजेपी की तरफ से पलटवार किया गया, जबकि सीएम भूपेश बघेल ने बीजेपी पर झूठ बोलने का आरोप लगाया।
कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो बातें कही जाती है कि केंद्र सरकार धान खरीदती है, तो पूरा भुगतान ऑनलाइन सिस्टम में छत्तीसगढ़ की सहकारिता विभाग के अंतर्गत पहले मार्फेड, उसके बाद सहकारी समिति, इनके द्वारा भुगतान होता है। और अधिकृत तौर पर आज यदि राज्य सरकार बोलती है कि भाई हम आगे चल के तो एक करोड़ पच्चीस लाख मीट्रिक टन हमारा खरीदने का अनुमान है, तो ये राज्य सरकार ही कह सकती है कि हम आगे इतना इतना खरीदेंगे। तो कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो ये कहा जाता है कि केंद्र सरकार खरीदती है, केंद्र सरकार धान खरीदी के नाम पर छत्तीसगढ़ सरकार को कोई पैसा नहीं देती, ना कोई कर्ज देती है, ना कोई अनुदान देती है, ना कोई सहायता देती है।
तो ये दोहरा चरित्र है कांग्रेस का जो इस मामले में फिर से उजागर हो रहा है। छत्तीसगढ़ के धान को चावल के रूप में भारत सरकार खरीदती है और उसका पैसे का भुगतान केंद्र सरकार करती है। मोहम्मद अकबर जी, जनता के बीच भ्रम फैलाना बंद करें और मैं चुनौती देता हूं कि आप आएं और आंकड़े जारी करें कि धान खरीदी और चावल के खरीदी पे केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को कितनी राशि दी है।
देखिए, उनका तो वो झूठ बोलने की फैक्ट्री से सीख के आए हैं, तो झूठ ही बोलेंगे, अफवाह फैलाएंगे। एक सच, एक झूठ को सौ बार बोलो तो सच महसूस होता है। लेकिन छत्तीसगढ़ की जनता जानती है, यदि केंद्र सरकार देती तो रमन सिंह जी फिर दस क्विंटल क्यों धान का किए थे। दूसरी बात यह है कि सेंट्रल गवर्नमेंट खरीदती है कहाँ?
हरियाणा और पंजाब में है जो एफ सी आई खरीदती है। एफ सी आई खरीदे ना, यहाँ यहाँ पूरा सिस्टम किसका है? मार्केटिंग फेडरेशन किसका है? राज्य का। उसके बाद जिला में डी ओ किसका है? राज्य सरकार का। सोसाइटी किसकी है? राज्य सरकार की। धान धान उपार्जन संग्रहण केंद्र राज्य सरकार की। धान खरीदी केंद्र राज्य सरकार की। तनख्वाह कौन देती है? राज्य सरकार।
उधर राजनांदगांव दौरे पर पहुंचे बीजेपी प्रदेश प्रभारी ओम माथुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र में मोदी सरकार के नौ सालों के कामों का जिक्र किया है। इस मौके पर पूर्व सी एम रमन सिंह उनके साथ मौजूद रहे और दोनों नेता बीजेपी के टिफिन कार्यक्रम में भी शामिल हुए। पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ लंच भी किया है। ओम माथुर ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार और उससे पहले की केंद्र की यू पी ए सरकार की तुलना अगर कर लें तो दोनों के कार्यकाल का साफ फर्क नजर आ जाएगा। ओम माथुर ने आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत का दावा किया। वहीं पूर्व सी एम रमन सिंह ने प्रदेश की कांग्रेस सरकार पर जमकर निशाना साधा।
कि यू पी ए वन और यू पी ए टू लगातार कांग्रेस लीड सरकार रही है। उस समय कोई महीना ऐसा नहीं था जब ई डी और सी बी आई का उपयोग दुरुपयोग जो भी वो कहे वो उन पे छोड़ता हूँ, और उनके अलायंस को हर महीने किसी न किसी को अंदर नहीं रखता। उस समय क्या नरेंद्र मोदी हम थे क्या वहां? उस समय तो उनकी सरकार थी, वो कहाँ गई? तो ई डी सी बी आई संवैधानिक संस्था है, इसलिए संवैधानिक संस्था के नाते एक रूटीन प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस के तहत आती है। फिर मैं कह रहा हूँ वो डर क्यों रहे? अगर वो इतने पावरफुल व्यक्ति है तो ई डी और सी बी आई से क्यों? हम तो नहीं डर रहे ई डी सी बी आई।
राष्ट्रीय अभियान चल रहा है, सभी पूरे राष्ट्रव्यापी प्रमुख नेताओं का कार्यक्रम, जिसमें आम सभा भी हो रहा है, जिसमें हितग्राहियों का सम्मेलन भी हो रहा है, टिफिन बैठक भी हो रहा है और उसके साथ साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस।
इधर बीजेपी प्रदेश प्रभारी की तरफ से टिफिन बैठक का आयोजन और दूसरी तरफ बीजेपी लगातार देश भर में टिफिन बैठकें कर रही है। पार्टी के पदाधिकारी कार्यकर्ताओं के साथ बैठकर भोजन भी कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में भी टिफिन पॉलिटिक्स का ये नजारा आपने देखा और इसके जरिए चुनावी साल में पार्टी कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने का प्रयास किया जा रहा है। बीजेपी के इस टिफिन पॉलिटिक्स कांग्रेस ने तंज कसा है इस पर और सी एम भूपेश बघेल ने कहा कि बीजेपी अपने कार्यकर्ताओं को पंद्रह सालों में पूछा अगर होता तो ये हालत शायद नहीं होती।
जनसंपर्क महाअभियान के अंतर्गत टिफिन बैठक भी तय हुई है। वरिष्ठ कार्यकर्ताओं के साथ बैठक, व्यापारियों से संवाद, लाभार्थी से मिलने का काम, ये सारे कार्यक्रम उसी अभियान के अंतर्गत है। और एक टिफिन बैठक भी उसी अभियान का हिस्सा है, ताकि कार्यकर्ताओं से आपस में बैठकर एक साथ भोजन और एक साथ विभिन्न विषयों पर चर्चा, ये उसका उद्देश्य है।
पुराने टिफिन रख रहे हैं कि अभी तक के? अब ये स्थिति हो गई है जहाँ कार्यकर्ता खाना भी नहीं खिला रहे हैं। पंद्रह साल पूछे होते तो आज ये स्थिति नहीं आती।
और छत्तीसगढ़ में चुनावी तैयारी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है। प्रदेश की राजनीति में एक बार फिर से परिवारवाद का मुद्दा शामिल हो चुका है। इसमें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बीजेपी को परिवारवादी पार्टी करार दिया। इससे पहले बीजेपी ने कांग्रेस को परिवारवादी पार्टी कहा था, जिसके जवाब में भूपेश बघेल ने कहा कि बीजेपी में दर्जनों परिवारवाद के उदाहरण हैं। हिमाचल में सी एम रहे प्रेम कुमार धूमल के बेटे अनुराग ठाकुर केंद्रीय मंत्री हैं। केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह यू पी में विधायक हैं और पूर्व सी एम रमन सिंह के बेटे अभिषेक सिंह सांसद रह चुके हैं। बस्तर सांसद दीपक बैज के दोनों बेटे जनप्रतिनिधि बने हैं।
प्रेसिडेंट नड्डा जी का बयान आया है जिसमें वो कह रहे हैं कि कांग्रेस बेटा बेटी और मां की पार्टी है और उनकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है और पावर में आने के लिए किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं।
देखिए, नड्डा जी जिस प्रदेश से आते हैं, अनुराग ठाकुर जी के पिताजी कौन? मंत्री थे कि नहीं थे? मुख्यमंत्री थे कि नहीं थे? राजनाथ सिंह के बेटे हैं कि नहीं विधायक? अमित शाह जी के बेटे हैं नहीं बी सी सी आई? तो ये किसकी पार्टी हुई? बलीराम कश्यप, स्वर्गीय बलीराम कश्यप, उसके एक बेटा सांसद रहे, एक बेटा मंत्री रहे। रमन सिंह जी मुख्यमंत्री, बेटा सांसद। तो पर उपदेश कुशल बहुत तेरे। अरे उंगली उठाने से पहले सोच तो लेना चाहिए कि उनके पार्टी में क्या चल रहा है। और गिना गिनाओ तो दर्जनों मिल जाएंगे।
और इस बीच कवर्धा से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। अनियंत्रित होकर एक बस पलट गई है। बस में सवार बीस लोग घायल हुए हैं। एक बच्चे की हालत गंभीर बताई जा रही है। पौड़ी पंडरिया नेशनल हाईवे पर यह हादसा हुआ है। कवर्धा से लखनऊ की ओर यह बस जा रही थी। घायलों को फौरन अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। ये बड़ी जानकारी कवर्धा से। पौड़ी पंडरिया नेशनल हाईवे पर एक यात्री बस अनियंत्रित होकर पलट गई। करीब बीस यात्री इसमें घायल अवस्था में हैं। एक बच्चे की हालत फिलहाल गंभीर बताई जा रही है। फौरन अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। ऐसे कि मनीष से हम ज्यादा जानकारी लेंगे। मनीष, क्या जानकारी इस हादसे पर फिलहाल?
हाँ बिल्कुल अनंतिका, जिस तरह से ये यात्री बस है जो कवर्धा से लखनऊ जा रही थी, इसमें बीस यात्री सवार होने की जानकारी जो मिल पाई है, जिनमें से सभी की चोट आई। इसमें एक बच्चे की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और ये मार्ग अभी जो है बन रहा है, निर्माणाधीन मार्ग ही है, इसमें लगातार लापरवाही की बातें सामने आई थी। ठेकेदार के द्वारा जो है बेतरतीब तरीके से सड़क का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें कहीं से भी रोड बनाने की शुरुआत की जाती है और उसके बाद न ही उसमें कोई संकेत लगाया जा रहा है, न ही किसी तरह से कोई अवरोध लगाया जा रहा है, जिसके कारण से और जो गाड़ियां हैं वो आधे अधूरे रास्ते में फंस जा रही है, दुर्घटना का शिकार हो रही है। कार सवारों के बीच आपस में लड़ाई की भी घटना सामने आई है। इसके बाद भी प्रशासन इस पर ध्यान नहीं दे रहा है और न ही ठेकेदार की तरह इस पर कोई गलती में सुधार किया जा रहा है, जिसके चलते आज इसका खामियाजा भुगतने को मिला है, जिसमें यात्री बस जो है पलट गए, जिसमें बीस लोग सवार थे, उनको एक की हालत अभी गंभीर बताई जा रही है। सभी को अस्पताल में जो है उपचार के लिए भर्ती कराया गया है, बाकी की हालत सामान्य बताई जा रही है। अवंतिका।
मनीष, ये जो रास्ता आप जिस बारे में आप जानकारी दे रहे हैं, क्या प्रशासन को इस बारे में पता है कि इस तरह की व्यवस्था इस रास्ते पर है?
हाँ बिल्कुल, ये क्योंकि सड़क का निर्माण जो है दो महीने पहले ही प्रारंभ हुआ है। इसका जो राष्ट्रीय राजमार्ग के रूप में इसका उन्नयन हुआ है। पहले स्टेट हाईवे सड़क थी, उसके बाद इसका साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से जो नवनिर्माण हो रहा है और एन एच के रूप में इसका उन्नयन हुआ है। कुल सत्तर किलोमीटर इसकी लंबाई जो है वो बताई जा रही है, जिसमें सभी केवल पैंतीस किलोमीटर के एरिया में ही निर्माण का जो काम है वो शुरू हुआ है। और इस दौरान जो है काफी खामियां जो है शुरुआत से ही देखने को मिल रही है। हल्की बारिश के बाद रास्ते में पूरा कीचड़ हो जाता है, लोगों को आने जाने में परेशानी होती है। बार बार जो सोशल मीडिया के माध्यम से ग्रामीणों के द्वारा शिकायत की गई, इसके बाद भी प्रशासन के द्वारा कोई ध्यान नहीं दिया गया, जिसका जो नतीजा है वो आज सामने आया है।
जी
और इस तरह के परिणाम जो है आए दिन इस तरह से देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि सुधार की गुंजाइश काफी कम नजर आ रही है और प्रशासन भी इसमें कोई जिम्मेदारी निभाने में सफल नहीं है।
हम्म
जी अवंतिका।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपको मनीष जानकारी के लिए। तो तस्वीरें आप देखिए, पौड़ी पंडरिया नेशनल हाईवे, और जिस तरह से हमारे सहयोगी भी लगातार बता रहे हैं कि अनियमितताएं हैं इस सड़क पर, इस नेशनल हाईवे पर, निर्माणाधीन है अभी भी, संकेत नहीं लगाए गए हैं, डायवर्जन के सिग्नल्स नहीं दिए गए हैं और इसी वजह से अक्सर कई वाहन इस नेशनल हाईवे पर दुर्घटना का शिकार होते हैं। उसी के तहत एक और दुर्घटना जिसकी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं, अनियंत्रित होकर ये यात्री बस पलट गई, बीस लोग घायल हैं, एक बच्चे की हालत गंभीर बनी हुई है, अस्पताल में फौरन भर्ती करवाया गया। घटनास्थल की तस्वीरें भी आप देखिए, आसपास जितने भी ग्रामीण मौजूद थे फौरन मदद करने के लिए आगे आए और यात्रियों को बस से बाहर निकालकर अस्पताल के लिए भिजवाया है। तो तस्वीरें घटनास्थल की और बड़ी लापरवाही ठेकेदार की तरफ से भी जिसका खुलासा हुआ है। कोरबा के कनकी मार्ग गांव में प्यास लगने पर युवक ने फ्रिज खोला तो उसके होश उड़ गए। फ्रिज के नीचे एक खतरनाक कोबरा बैठा दिखा, गुस्से से फुफकार रहा था कोबरा। तस्वीरें आप देखिए, फुफकार सुनकर घर वाले भी दहशत में आ गए। आनन फानन में सभी घर से निकल गए। स्नेक रेस्क्यू टीम को उसकी जानकारी दी गई। इसके बाद मौके पर टीम पहुंची, नागराज का रेस्क्यू किया गया और उसे सुरक्षित स्थान पर छोड़ा गया है। नागराज के घर से निकलने पर ही लोगों ने राहत की सांस ली। तो कोरबा के घर की ये तस्वीरें, बताया जा रहा है कि फ्रिज के नीचे छिपा बैठा था कोबरा। फौरन स्नेक रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची। रेस्क्यू से जुड़ी हुई तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। सुरक्षित जंगल में छोड़ा गया। और अब देखिए पच्चीस सेकंड में खबर। अंबिकापुर से सीएम भूपेश बघेल की बड़ी सौगात, एक सौ बीस लोगों को दिया गया वन अधिकार पट्टा, सौ युवाओं को शिक्षक भर्ती का नियुक्ति पत्र। धान खरीदी पर सीएम भूपेश बघेल का बड़ा बयान।
धान खरीदी पर सीएम भूपेश बघेल का बड़ा बयान, केंद्र चावल ले या ना ले, हम धान खरीदी बंद नहीं करेंगे, झूठ फैलाकर गुमराह करने की कोशिश कर रही बीजेपी। धर्मांतरण पर छत्तीसगढ़ बीजेपी अध्यक्ष अरुण साव का बड़ा बयान, पूरे छत्तीसगढ़ में सरकार के संरक्षण में हो रहा धर्मांतरण, धर्मांतरण को लेकर आदिवासी और अन्य समाज में आक्रोश। धर्मांतरण पर अरुण साव के बयान पर मंत्री कवासी लखमा का पलटवार, बीजेपी नेताओं को सिर्फ बस्तर और छत्तीसगढ़ में दिखता है धर्मांतरण। कवर्धा में अनियंत्रित होकर पलटी यात्री बस, हादसे में बीस लोग घायल, एक बच्चे की हालत गंभीर, कवर्धा से लखनऊ जा रही थी बस। बीजेपी ने शुरू की टिफिन पॉलिटिक्स, लंच लेकर कार्यकर्ताओं के पास जा रहे नेता, बीजेपी के टिफिन पर सीएम भूपेश बघेल ने साधा निशाना, कहा कार्यकर्ताओं की अनदेखी से आई ऐसी नौबत। दो दिवसीय दौरे पर सरगुजा पहुंचे भाजपा प्रदेश सह प्रभारी नितिन नबीन, कहा बीजेपी से डरकर कांग्रेस करा रही संभागीय सम्मेलन। राजभवन पहुंचे भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ता, सीजीपीएससी दो हज़ार इक्कीस की भर्ती परीक्षा में लगाया भ्रष्टाचार का आरोप, राज्यपाल से मिलकर रिजल्ट की सीबीआई से जांच कराने की मांग। राजनांदगांव दौरे पर बीजेपी प्रदेश प्रभारी ओम माथुर वरिष्ठ कार्यकर्ताओं के साथ कर रहे टिफिन बैठक, ओम माथुर के साथ अरुण साव और रमन सिंह भी मौजूद। छह सूत्रीय मांगों को लेकर बीजेपी का धरना प्रदर्शन, चिरमिरी नगर निगम का घेराव, महापौर निगम प्रशासन के खिलाफ की जमकर नारेबाजी। धमतरी में पटवारियों की हड़ताल जारी, एक महीने से चल रही पटवारियों की हड़ताल, राजस्व निरीक्षकों का भी मिला समर्थन। जशपुर में न्यूज़ एटीन की खबर का असर, तहसीलदार ने कब्जाधारियों को जारी किया नोटिस, नोटिस मिलते ही पुल के नीचे से हटाया जा रहा अतिक्रमण। चुनावी साल में धान पर सियासी घमासान, सीएम भूपेश बघेल ने बीजेपी पर साधा निशाना, कहा धान खरीदी पर बीजेपी बोल रही है झूठ। कोरबा में फ्रिज में निकला सांप, सांप को देखकर घर वालों के उड़े होश, सूचना पर पहुंची स्नेक रेस्क्यू टीम। बुलेटिन में इतना ही, देखते रहिए न्यूज़ एटीन।